Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी वैकेंसीज आउट की गई है। बड़ी से मतलब है कि बहुत बड़ी डिपार्टमेंट से वैकेंसीज निकाली गई है। बीडीएल भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से यहाँ पर सरकारी नौकरी की वैकेंसीज निकाली गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया के किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, आप एलिजिबल हैं। आईटीआई, Diploma और डिग्री वालों के लिए बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। देखिए गाइस, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती है और मिसाइल्स बनाती है ये, जैसे आकाश हो गया और ब्रह्मोस हो गया। ब्रह्मोस तो एक प्राइवेट बनाती है, एक आपका गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट का भी डिवाइजर होता है। अर्जुन हो गया, युद्धक टैंक हो गया, बहुत सारे बड़े बड़े डिफेंस सेक्टर में ये बनवाती है गुड्स। सो, यहीं से वैकेंसीज निकाली गई है। बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट है गाइस। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बताएंगे कि कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, eligibility condition, selection process, application process आपकी क्या होने वाली है। सबसे अच्छी बात कि वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू सिलेक्शन होने वाला है, कोई भी एग्जाम्स नहीं होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, ये है Official notification Bharat dynamic limited, ये आपका निकाली गई है। देख सकते हैं गाचीबोली करके जगह है हैदराबाद में, इसका ऑफिशियल हेड क्वार्टर है। Government of India, ministry of defence, यानी कि रक्षा मंत्रालय के अंदर में आती है। जस्ट वैकेंसी रिलीज की गई है। वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होगा गाइस, यानी कि इसमें कोई भी एग्जाम्स नहीं होने वाला है, बिल्कुल सीधी भर्ती आपकी होगी। और ये बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट है, मैं बार बार बोलूँगा, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये डिपार्टमेंट मत छोड़ना यार। वैकेंसीज की मैं बात करूं, प्रोजेक्ट इंजीनियर की वैकेंसी है, project officers, project diploma assistant and project trade assistant के लिए रिक्रूटमेंट है, जो कि वैकेंसी बीडीएल के तहत निकाली गई है। टोटली हैदराबाद में आपकी पोस्टिंग होगी एडीए के रिक्रूटमेंट के हिसाब से। चलिए पोस्ट में बताता हूँ। यहाँ पर प्रोजेक्ट इंजीनियर, सबसे पहले बात करेंगे प्रोजेक्ट इंजीनियर, प्रोजेक्ट ऑफिसर्स की वैकेंसी है, मैकेनिकल की, नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स की, उसके बाद कंप्यूटर साइंस, उसके बाद एरोनॉटिकल्स में। इसमें अप्लाई करने के लिए देखिए ये maximum, minimum and maximum vacancies है। वैकेंसी ज़्यादा तो आपको नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन आईटीआई वालों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा वैकेंसीज है। तो ये वैकेंसी है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी बात करूं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका सिक्सटी परसेंट बी बी टेक या फिर आपने बीएससी कर रखी है, फोर ईयर की डिग्री, आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज इंटीग्रेटेड जो एम ई एम टेक किए हुए हैं वो भी एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। Then आपके यहाँ पर जो एक वैकेंसी है प्रोजेक्ट ऑफिसर एचआर में, तो उसमें फर्स्ट क्लास की एमबीए, एमएसडब्ल्यू या फिर पीजी Diploma होनी चाहिए, आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। इसकी जो वॉक इन इंटरव्यू है चार मार्च दो हज़ार तेईस को होगी और ये जो आपका होने वाला है बेंगलुरु कर्नाटका में होगी। ये टोटली वेन्यू है, आप इसे चेक कर लें, ये प्लेस है, आपको यहाँ पे विजिट करनी होगी अगर आप यहाँ पे जाना चाहते हैं तो। नेक्स्ट वैकेंसी जो निकाली गई आप सभी कैंडिडेट के लिए project diploma and trade assistant के लिए निकाली गई है। इसमें देखना ट्रेड असिस्टेंट्स वालों के लिए सबसे पहले फर्स्ट क्लास जो Diploma असिस्टेंट में है, मैकेनिकल की वैकेंसी जिसमें एक है, project diploma assistant for electronics के लिए वैकेंसी इसमें तीन वैकेंसी है। इसमें अप्लाई करोगे टोटल चार वैकेंसीज है।
और थ्री ईयर की Diploma कर रखी है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट में, जहां पर फिटर की वैकेंसी 10 वैकेंसी है। तो अभी तक आपने कहीं पर भी सिंपल 10 वैकेंसीज देखने को नहीं मिला होगा। इसमें तो ग्रेजुएट वालों के लिए केवल 11 वैकेंसी टोटल है, यहाँ सिर्फ फिटर की वैकेंसीज है गाइस, वो 10 वैकेंसी है। नेक्स्ट आईटीआई की एक और वैकेंसी है इलेक्ट्रॉनिक वैकेंसी में, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में, उसमें 8 वैकेंसी है, यानी कि 18 वैकेंसी है वो सिर्फ आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए निकाली गई है। सब वैकेंसीज को ऐड कर लो फिर भी इक्वल नहीं होता है, यानी कि आईटीआई की इसमें मांग ज़्यादा है। अप्लाई करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास आईटीआई फिटर ट्रेड से पास आउट होना चाहिए विद एनएसी, याद रखना। अगर आपने आईटीआई कर रखी है फिटर ट्रेड में और एनएसी, एनएसी मतलब नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, या फिर इसके इक्वालमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा आपने पास आउट किए, अप्लाई कर सकते हैं। देन यहाँ पे बात है आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक या फिर रेडियो मैकेनिक विद एनएसी, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देखो गाइज यहाँ पर आईटीआई पास आउट हैं अपने अपने ट्रेड में विद एनओसी, मतलब यही होता है कि आपके पास नेशनल अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। ओके, होपफुली क्वालिफिकेशन से Diploma और डिग्री एंड आईटीआई स्टूडेंट्स को दोनों का समझ में आ चुका होगा। कुछ डाउट है तो आप मुझे ही कमेंट करके ज़रूर बताना है। बिना अप्रेंटिसशिप किए हुए बंदा अप्लाई नहीं कर सकता। अब बच्चे कमेंट करके बताओ कौन कौन बोलता है यार कि अप्रेंटिसशिप करने के बाद कोई फ़ायदा नहीं मिलता, उसको खुद नहीं पता है। देखो यार 18 वैकेंसी है, जो स्टूडेंट एनएससी करके इसमें जाने वाले हैं उसको एक अच्छी खासी जॉब मिलने वाली है। इसमें कितनी कंपटीशन कम होगी आप जरा अंदाज़ा लगाओ, जिसने भी जिसके पास भी एनएससी सर्टिफिकेट है। सो प्लीज़ इसमें आजमाओ यार, और लाइफ में अगर आप आईटीआई पास आउट हैं तो एक बार अप्रेंटिसशिप ज़रूर करना, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट से हो। ओके, एक साल का कुछ भी सीखने, आप लर्निंग सीख रहे हो, उसमें कोई भी टाइम वेस्ट नहीं जाता मेरे दोस्त। अगर आप चाहते हैं तो एक्स्ट्रा करिकुलम एंड पढ़ाई कर सकते हैं उसके साथ भी। ये इसकी जो इंटरव्यू है Diploma आईटीआई वालों का 5 मार्च 2023 को होगी और ये भी बंगलुरु कर्नाटका में होगी। आप जा सकते हैं अगर आप जाना चाहते हैं तो, वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होने वाली है यहाँ पे। बट एक चीज़ है, जितने भी कैंडिडेट हैं जो कि प्रोजेक्ट इंजीनियर, प्रोजेक्ट ऑफिसर, जो Diploma असिस्टेंट के लिए, ये सब के लिए आपका या फिर ट्रेड असिस्टेंट के लिए one year post qualification experience, ये मोस्ट लिखी गई है यार, पहले लिख दो एक ही जगह पे, बट यहाँ पे की क्या कर दी गई है, एक साल की एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है आफ्टर एसेंशियल क्वालिफिकेशंस के बाद। ये सब चीज़ें देख लेना। अगर आपने अप्रेंटिसशिप कंप्लीटेड कर चुकी है तो as a experience project engineer जो असिस्टेंट, यानी कि अगर आपने यहाँ पर अप्रेंटिसशिप किया हुआ है जैसे आईटीआई स्टूडेंट, तो बिल्कुल आपकी जो है अप्रेंटिसशिप जो है एक्सपीरियंस काउंट की जाएगी। बट आपका टीचिंग जो है academic teaching experience will not be considered industrial experience.
ओके, तो ये सब चीज़ें एक बार देख लेना। एक्सपीरियंस अप्रेंटिसशिप वालों के लिए कितनी होगी, एज की मैं बात करूं 18 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Walk in interview, otherwise age relaxation proper मिलेगी। S T S C, S T S C वालों को 5 साल की, ओबीसी वालों को 3 साल की। रिजर्वेशन का क्राइटेरिया देखना चाहते हैं तो वो भी एक बार चेक कर सकते हैं। टेन्योर एम्प्लॉयमेंट, क्योंकि ये वैकेंसी एक तरह की कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, प्रोजेक्ट बेस पे है। ओके, और जब ये प्रोजेक्ट चलती है तो 4 साल का प्रोजेक्ट है, यानी कि आपके पास 4 साल हाथ में जॉब है, और वो भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में। क्या पता ये टेन्योर आगे भी बढ़ जाए। वैसे कभी भी वैकेंसीज जॉब करने के बाद उतना निकालती नहीं है, खास करके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। ओके, क्योंकि आपके पास एक स्किल्स हो जाती है करने की क्षमता और वहीं पे रख लिया जाता है। वैकेंसी में बात करूं, ये मैं कभी गारंटी नहीं दूंगा कि वहीं पर रखे, ये डिपार्टमेंट पे निर्भर करती है, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट को रखती है। ओके, अब ये मत समझना कि सबको रख ली जाएगी, मेरा अनुसार यही है, सिर्फ 4 साल की अभी फिलहाल जॉब है। फर्स्ट ईयर में आपको प्रोजेक्ट इंजीनियर ऑफिसर को 30,000, सेकंड में 33,000, 36,000, फिर 39,000। यहीं पर Diploma वालों के लिए फर्स्ट में 25,000, सेकंड में सेकंड ईयर 26,500, थर्ड ईयर में आपको 28,000 और फोर्थ ईयर में 29,500। नेक्स्ट है आपकी आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट ईयर में 23,000, सेकंड ईयर में 24,500, थर्ड ईयर में 26,000 और फोर्थ ईयर में 27,500। तो ये सब आपको मिलेगी। कुछ असिस्टेंट जो आपका मिलता है देख सकते हैं, एक्शंस कंसर्न रेमुनेशन प्रोजेक्ट 10,000 पर ईयर के हिसाब से एक्स्ट्रा आपको दी जाएगी गाइस। सिलेक्शन प्रोसेस में बता चुका हूँ, जो भी कैंडिडेट जाओगे सबसे पहले स्क्रूटनी की जाएगी। इस जगह पे आपको जाना है, जितने भी कैंडिडेट हैं एड्रेस है आपको वर्क इंटरव्यूज़ के हिसाब से कब तक जाना है, 8:30 बजे से 11 बजे के बीच में आपको एंटर करनी है। एप्लीकेशन भी ले जाना है वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू टाइम के टाइम में। और यहाँ पर आपका क्या होगा देख सकते हैं, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्वालिफिकेशंस के बेसिस पे आपका 75% मार्क्स जो है कैरी की जाएगी क्वालिफिकेशंस परसेंटेज का। उसके बाद आपका क्या होगा, पोस्ट क्वालिफिकेशंस एक्सपीरियंस देखा जाएगा, जो कि फर्स्ट ईयर का तो 3 मार्क्स, सेकंड ईयर तो 6 मार्क्स मिलेगी, थर्ड ईयर है तो 10 मार्क्स मिलेगी। इसी के हिसाब से आपकी और 15 मार्क्स का इंटरव्यू होगा। ओके गाइस, तो ये पूरी शेड्यूल है कैसे आपकी यहाँ पर सिलेक्शंस होगी। इसका जो फॉर्म है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, डाउनलोड करके सभी पहुँच जाना अपने अपने फॉर्म लेके। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो, सभी को जाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। और बताएं वीडियोस कैसी लगी, कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।